हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studyourlife में। तो हमारा जो पॉलिटी का अभी 20 क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है, जो सारे आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सारे ये प्रीवियस ईयर से लिया गया क्वेश्चन है और सब सेलेक्टेड क्वेश्चन है। तो आप लोग हमारे साथ, तो आज का जो टॉपिक है हमारा है वो है नीति निर्देशक तत्व, जो भाग चार में पढ़ना है, ठीक है। तो उसके बारे में हम बीस क्वेश्चन लेके आए हैं। तो आप लोग हमारे साथ साथ क्वेश्चन का आंसर करेंगे और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में शेयर करेंगे कि आपने कितना सही किया है। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? आज का पहला क्वेश्चन हमारा है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है। राज्य का जो नीति निर्देशक तत्व है उसको भारतीय संविधान में जो शामिल किया गया है उसका उद्देश्य क्या है, तो इसके बारे में है। तो इसका पहला ऑप्शन है राजनीतिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, दूसरा है सामाजिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, तीसरा है गांधीवादी प्रजातंत्र को स्थापित करना और चौथा है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। तो I hope आप लोग ने आंसर कर लिया होगा। तो इसका चलिए सही आंसर बताते हैं। इसका सही आंसर है डी, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना नीति निर्देशक सिद्धांत का उद्देश्य है, ठीक है। तो इसके बारे में नोट में कुछ दिया हुआ इसे पढ़ते हैं। तो इस दिया हुआ है, एक मिनट, हाँ, इसके बारे में दिया हुआ है, भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का वर्णन है। तो आप लोगों को पता होगा, जब हम लोग पॉलिटी पढ़ रहे थे तो बताए थे कि भाग चार में और छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में नीति निर्देशक तत्व है, भाग दो में नागरिकता है, भाग तीन में मूल मूल हम ये मूल अधिकार है, ठीक है। तो छत्तीस से इक्यावन तक में नीति निर्देशक पढ़ना है और यह देश एवं कल्याणकारी राज्य की स्थापना में सहायक है, जिसका संविधान निर्माता एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए प्रावधान करना चाहते थे। मतलब एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना इसका मेन सिद्धांत है और इन सिद्धांतों का उद्देश्य धार्मिक राज्य की स्थापना करना नहीं है। तो कभी-कभी आपको ऑप्शन में ये भी मिल जाएगा, तो आप लोग ऐसा ना समझें, धर्म से संबंधित इसका कोई नीति निर्देशक तत्वों का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। फिर आज का दूसरा क्वेश्चन हमारा है, आज का दूसरा क्वेश्चन है, भारत के संविधान के भाग चार में अंतर्वरिष्ठ प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है। तो कुछ कथन दिया हुआ है, देखते हैं कौन सा कथन सही है। तो पहला कथन है, वह न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय होंगे। वह मतलब नीति निर्देशक तत्व, वह किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे। इस भाग में अधिक कथित सिद्धांत राज्य के द्वारा कानून बनाने को प्रभावित करेंगे। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो आप लोगों को पता होगा कि वह न्यायालय में परिवर्तनीय, क्या नीति निर्देशक तत्व जो है वो न्यायालय में परिवर्तनीय है या नहीं, ये पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो और तीन। इसका आंसर डी हो जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा डी। इसका आंसर हो जाएगा डी, जो हमारे दो और तीन के बारे में बता रहा है, ठीक है, जो दो और तीन के बारे में बता रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो वह न्यायालय में द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे। नीति निर्देशक तत्व जो है वो न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है, लेकिन मूल अधिकार जो है, मूल अधिकार ये परिवर्तनीय है, ठीक है, जिसे हम पिछले वाले वीडियो में कवर किए थे। तो मूल अधिकार के बारे में कितना भाग में पढ़ना है, भाग तीन में पढ़ना था, ठीक है। मैं रिपीट इसलिए कर रही हूँ ताकि बार बार बोलने से आप लोगों को याद हो जाए, ठीक है। और दूसरा है इसका, इस भाग में अधिकथित सिद्धांत राज्य द्वारा कानून बनाने को प्रभावित करेंगे, सही है। तो ये दोनों कथन सही है, एक गलत है, यह न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय होंगे, ये गलत है। इसके बारे में दिया इसे पढ़ते हैं। भारतीय संविधान का भाग चार राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। इस भाग के प्रावधान किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होते हैं। इसका अर्थ यह है कि यह संविधान का एक हिस्सा है जिसे न्यायपालिका द्वारा लागू नहीं कराया जा सकता। भाग चार के उपबंध में न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है। इस भाग में दिए गए सिद्धांत राष्ट्र के संचालन में मूलभूत हैं तथा यह सिद्धांत राज्यों द्वारा कानून बनाने को प्रभावित करते हैं, ठीक है। और आज का अगला क्वेश्चन हमारा जो तीसरा नंबर है ये है, कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में है। तो भारत के संविधान किसके अंतर्गत आता है? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत, चौथी अनुसूची के अंतर्गत, मौलिक अधिकारों में और प्रस्तावना में। तो आप लोगों को पता होगा कल्याणकारी राज्य का जो संकल्पना है वो हमारे आ, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व में आता है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसमें दिया हुआ है भारतीय संविधान की प्रस्तावना, भारतीय संविधान की प्रस्तावना राज्य व्यवस्था के उद्देश्यों का उल्लेख करते हैं। किसका उद्देश्य, मतलब राज्य व्यवस्था का उल्लेख करता है। राज्य अपने नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता तथा प्रतिष्ठा एवं अवसर की क्षमता उपलब्ध कराएगा, जो कि एक कल्याणकारी राज्य के आदर्श का प्रतीक है। इसके अतिरिक्त नीति निर्देशक तत्व में कल्याणकारी राज्य की स्थापना हेतु राज्य को निर्देश दिए गए हैं। प्रस्तावना एवं नीति निर्देशक तत्व दोनों में कल्याणकारी राज्य का विचार पाया जाता है, ठीक है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर चार है आज का हमारा, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायत राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो ऑप्शन में दिया हुआ है, ए में है मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत, चुनाव आयोग अधिनियम। तो पंचायत से जो है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, राज्य का नीति निर्देशक तत्व। पंचायत राज प्रणाली जो है वो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
दिया हुआ है, भारतीय संविधान के भाग चार के तहत राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत पंचायती राज बनाने की व्यवस्था की गई है। संविधान के अनुच्छेद 40 राज्यों के लिए ग्राम पंचायत का गठन का प्रावधान करती है। तो ग्राम पंचायत अनुच्छेद कितना में है? 40 में दिया हुआ है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद पंचायत के गठन के लिए राज्य सरकारों को निर्देश देते हैं? तो पंचायत के गठन के लिए जो आर्टिकल है वो अभी हम हाल ही में बताए हैं आपको, तो ये हो जाएगा आर्टिकल 40, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। उसके बाद है, सूची एक के साथ सूची दो को मिलाइए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो पहला है ग्राम पंचायत का गठन, आर्टिकल 44 जो गलत है। समान आचार संहिता, कृषि एवं पशुपालन, न्यायपालिका व कार्यपालिका का पृथक्करण, अंतर्राष्ट्रीय शांति का विकास। तो इसमें आंसर चुनना है कि आंसर कौन सा सही है। तो आपको पता है कि ग्राम पंचायत का गठन जो है वो आर्टिकल 44 नहीं 40 में दिया हुआ है। तो आप पहले यहीं से छांट ले कि ए का आंसर कहीं भी तो इसमें दिया हुआ है ग्राम पंचायत का संगठन अनुच्छेद 40 में, समान आचार संहिता अनुच्छेद 44 में, कृषि एवं पशुपालन का संगठन अनुच्छेद 48 में और न्यायपालिका व कार्यपालिका का पृथक्करण अनुच्छेद 50 में पढ़ना है और अंतर्राष्ट्रीय शांति का विकास अनुच्छेद इक्यावन में है। तो इस स्टेटमेंट के हिसाब से ये जो आपका आंसर हो जाएगा ई हो जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन है, मनरेगा कार्यक्रम निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को लागू करने हेतु लाया गया था? मनरेगा, तो ऑप्शन दिया हुआ है आर्टिकल 43, आर्टिकल 45, आर्टिकल 47 और आर्टिकल 50। तो मनरेगा कार्यक्रम जो है वो लाया गया था आर्टिकल 43, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर, ठीक है। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं अभी। अनुच्छेद 43 उपयुक्त विधान या आर्थिक संगठन द्वारा या किसी अन्य रीति से कृषि के उद्योग के या अन्य प्रकार के सभी कर्म कार्यों को काम निर्वाह, मजदूरी, शिष्ट जीवन स्तर और अवकाश का संपूर्ण उपभोग सुनिश्चित करने वाली है। काम की दशाएँ तथा सामाजिक और सांस्कृतिक अवसर प्राप्त कराने का प्रयास करेगा और विशिष्टताएँ ग्रामों में कुटीर उद्योगों को व्यक्तिगत या सहकारी आधार पर बढ़ाने का प्रयास करेगा, ठीक है। तो ये कुटीर उद्योग कितने अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? मनरेगा के अंतर्गत ही आता है, तो अनुच्छेद 43 में भी यही है। तो आप स्पेशल आपको ये संविधान में कहीं पढ़ने, किसी आर्टिकल में नहीं पढ़ने को मिलेगा, तो आर्टिकल 43 हो जाएगा इसका सही आंसर, अगर ऐसा क्वेश्चन आपसे आता है तो। तो राज्य 45 में दिया हुआ है, राज्य के सभी बालकों के लिए छः वर्ष की आयु पूरी करने तक प्रारंभिक बालावस्था देखरेख और शिक्षा देने के लिए उपबंध कराने का प्रयास। जो छः वर्ष से कम के आयु के बच्चे होंगे उनके लिए जो देख रेख होगा, शिक्षा का उपबंध होगा, वो सभी कराने के लिए आर्टिकल 45 में दिया है। और आर्टिकल सैंतालीस जो है, राज्य अपने लोगों के पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा कराने और लोक स्वास्थ्य के सुधार को अपने प्राथमिक कर्तव्यों में मानेगा और राज्य विशिष्टताएं मादक पेयों और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियाँ का उपभोग का प्रतिषेध करने का प्रयास करेगा। जैसे शराब हो गया, गांजा हो गया, ये सब चीज़ पे रोक लगाएगा, ठीक है। तो ये आर्टिकल कितना में पढ़ना है? आर्टिकल सैंतालीस में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ है आज का, भारतीय संविधान भारतीय संविधान का अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है। तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विदेश नीति से संबंधित है? तो अनुच्छेद दिया हुआ है 380, अनुच्छेद 312, अनुच्छेद 60 और अनुच्छेद इक्यावन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद इक्यावन विदेश यात्रा से संबंधित है, विदेश नीति से संबंधित है अनुच्छेद इक्यावन। इसके बारे में पढ़ते हैं। तो आर्टिकल 380 में है भारतीय दंड संहिता की धारा के बारे में पढ़ना है, और आर्टिकल 312 में है अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में, और आर्टिकल सात साठ में है राष्ट्रपति द्वारा शपथ। तो राष्ट्रपति जो शपथ दिलाते हैं उसके बारे में आर्टिकल 60 में दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए में है मादक पेयों के उपभोग का निषेध करना, ऑप्शन नंबर दो गाय और बछड़ों के वध पर निषेध करना, ऑप्शन नंबर तीन पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन, ऑप्शन नंबर चार सोलह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देना। आपको पता है कि मादक पेय का उपभोग ये नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत नहीं आता है। सॉरी, गाय के बछड़े पर वध का निषेध करना ये भी नहीं है, पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन ये भी नहीं है, लेकिन इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा, सोलह वर्ष की आयु के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, ये जो होगा नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आए, नहीं आएगा, बाकी ये सब आएगा, ठीक है। ये तीन नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आ जाएगा और ये जो है ये हमारा मूल अधिकार के अंतर्गत आएगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद है भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए निर्देशित सिद्धांतों में निम्न में से कौन सा सूचीबद्ध है? सामान्य कार्य के लिए सामान्य वेतन, समान नागरिक संहिता, छोटे परिवार का मानदंड, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए में दिया हुआ है एक, दो और तीन, ऑप्शन दो में है एक और दो, ऑप्शन तीन, दो और तीन, ऑप्शन चार, एक, दो और चार। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा बी, एक और दो। इसका सही आंसर कौन हो जाएगा? बी, एक और दो, ये दोनों सही है।
तो ये नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत क्या क्या आता है? सामान्य कार्य के लिए समान वेतन, समान नागरिक संहिता, ये दोनों सही हो जाएगा, बाकी ये दोनों गलत है। उसके बाद इसमें दिया हुआ है आर्टिकल उनचालीस के डी में सामान्य कार्य के लिए सामान्य वेतन और अनुच्छेद चौवालीस में नागरिक के लिए समान नागरिक संहिता सूचीबद्ध है, जबकि अनुच्छेद 350 ए को प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देने का निर्देश देता है। हालांकि यह भाग चार में उल्लेखित नहीं है, भाग चार में ये नहीं है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा के अनुसार अदा किया जा सकता है, जाता है, किसने कहा था? तो ऑप्शन में दिया हुआ है B R Ambedkar, K M Munshi, doctor Rajendra Prasad, K T Shah ने। तो आपको पता होगा कि के टी शाह ने कहा था कि राज्य का नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक के सुविधा अनुसार अदा किया जा सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, K T Shah. इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। उसके बाद है बी बारह में है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के बाद में जोड़ा गया? निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है ग्राम पंचायतों का संगठन, दूसरा है गोवध निषेध, तीसरा है मुफ्त कानूनी सलाह और चौथा है समान नागरिक संहिता। तो इसमें से कौन सा सही होगा ये पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा आंसर, मुफ्त कानूनी सलाह बाद में जोड़ा गया ग्राम पंचायतों के। ठीक है, तो ये जो है बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा भारतीय संविधान के भाग चार में उनचालीस अ यानी कि ए में गरीबों के लिए मुफ्त कानूनी सलाह, जिसको कहते हैं समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान किया गया बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा। और आर्टिकल कितना है? उनचालीस का ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, तेरह है, संविधान निम्न संविधान निम्न में से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है? बच्चों के, स्त्रियों के, जनजातियों के, दलितों के। तो आप, आप जब पॉलिटी पढ़ते होंगे तो उसमें दलित का चर्चा आपको नहीं मिलेगा। It means कि हमारे संविधान में दलित का कोई चर्चा नहीं है। ठीक है, दलित को हम लोग दलित नहीं बोल सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक दो तीन। क्या हो जाएगा? एक दो तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। एक में बच्चों के, एक में बच्चों के, दूसरा स्त्रियों के, तीसरा जनजातियों के, ये तीनों चीज सही है, बाकी ये दलित ये गलत है। तो संविधान में बच्चों, स्त्रियों एवं जनजातियों के शोषण के विरुद्ध अधिकार को स्वीकृति प्रदान की गई है, जबकि दलित शब्द का संविधान में उल्लेख नहीं है। ठीक है, उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्व की प्रेरणा हमें किस संविधान से प्राप्त हुई है? ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, फ्रांस, आयरलैंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आयरलैंड से नीति निर्देशक तत्व की प्रेरणा ली गई है। उसके बाद है, कब लिया गया था? तो उन्नीस सौ सैंतीस में। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन सा भागों में विभाजित किए जा सकते हैं? समाजवादी, उदार बौद्धिकतावादी, गांधीवादी, उपयुक्त में से सही, सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से सही, डी हो जाएगा इसका आंसर। राज्य का जो नीति निर्देशक तत्व है वो समाजवादी, उदार बौद्धिकतावादी, गांधीवादी, मानवाधिकार, सामाजिक एवं आर्थिक कल्याण आदि भागों में विभाजित है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व की प्रवृत्ति सकारात्मक है तथा यह तथा यह गैरवाद योग्य की है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह में है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का क्रियान्वयन निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? तो ऑप्शन ए में है स्वतंत्र न्यायपालिका पर, राष्ट्रपति की इच्छा पर, सशक्त विपक्ष पर, सरकार के पास उपलब्ध संस्थानों पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सरकार के पास उपलब्ध संस्थानों पर निर्भर करता है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह में है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार का मौलिक अधिकार से भिन्न है? पूर्वोक्त केंद्र सरकार के लिए है या उपयुक्त राज्यों के लिए है? पूर्वोक्त संविधान का अंश नहीं है जबकि उपयुक्त है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत परिवर्तनीय नहीं है जबकि मूल अधिकार परिवर्तनीय है। इनमें से कोई नहीं। आपको पता होगा कि मूल अधिकार जो है वो हमारे संविधान में परिवर्तनीय है, लेकिन राज्य का नीति निर्देशक तत्व जो है वो न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है, शराबबंदी संविधान के किस धारा में निर्देशित है? शराबबंदी धारा सैंतालीस के अंतर्गत दिया हुआ है। ठीक है, शराबबंदी संविधान के धारा सैंतालीस में निर्देशित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्व को मौलिक अधिकार की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, तैंतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सतहत्तर, चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर और पैंतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी। तो ये सारे में ऑप्शन में हो जाएगा इसका ए हो जाएगा सही आंसर। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर जो है वो नीति निर्देशक तत्व को मौलिक अधिकार की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया, ठीक है। उसके बाद आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है, नीति निर्देशक सिद्धांत है वाद योग, वाद योग नहीं है, मौलिक अधिकार कोई नहीं। तो आपको पता होगा इसका आंसर हो जाएगा बी, वाद योग नहीं है। मूल अधिकार जो हमारा है वो वाद योग है। इससे इसके पिछले वाले वीडियो जब हम वीडियो जब बनाए तो उसमें हम आपको बता दिए थे कि मूल अधिकार क्या है हमारा, वाद योग है, ठीक है। तो ये था आज का हमारा बीस क्वेश्चन। तो आप लोगों को क्वेश्चन कैसा लगा इसके बारे में पहले कुछ दिया हुआ है, इसको पढ़ते हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत भाग चार में है और इसका वर्णन छत्तीस से इक्यावन अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है। अनुच्छेद सैंतीस के तहत यह न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है और इसको कहाँ से लिया गया है, तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो आप लोगों को क्वेश्चन कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे और आप लोग अपना स्कोर जरूर शेयर करेंगे हमारे साथ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।